हलो दोस्तों रोज की तरह आनले लिखनी ब्लॉक में सबका हर्दी सागत है सबके मंगल भुष की कामना के साथ बढ़ों को मेरा नश्कार सोटूं को मेरा आशिरवाद दोस्तों मैं ठीव हूँ आशा करता हूँ कि आप सब ठीव हूँगे आनले लिखनी ब्लॉक में सबका सादर अभी दंदन है दोस्तों आज के प्रेणादायक विचारों में आनले लिखनी ब्लॉक की माध्यम से दोस्तों हमारे जीवन में अनुभव हमारे लिख किस प्रकार से एक बरदान के रूप में साबित होते हैं एक अनुभवी व्यक्तवी किसी भी कारी की दक्षिता को कैसे परिपून करके सामाजिक परिवेश में अपने अस्तित्व को उभारने में और किसी भी कारी को संपन्न करने में अपना योगदान देता है तो अनुभव हमें दोस्तों अनुभव क्या है अनुभव का वास्तिविक अगर हम कहें तो काम की जानकारी है किसी भी काम के प्रती हम कितने उसके गूर रहश्य तक पहुँचे हैं कितने उसके अंतास तक पहुँचे हैं और कितने किस प्रकार से हम उसको परिमाचित और सुनियोजित धंक से संपन्न कर सकते हैं वह अनुभव का शही स्वरूब है यानि तजूरवा इंग्लिस में इसको कहते हैं दोस्तों एक्स्पिरियेंस यानि अनुभव तो प्रतिक व्यक्तिगत रूप से किसी चीज का शामना करने या उससे गुजरने का एक विशेश हुदाहरण हमारे जियून में जब आता है तो वही हमारे अनुभव का सबसे बड़ा तजूरवा होता है और जिसको हम साकार रूप में और प्रियोग आत्मा गुरूप में अपने प्रतिक्ष रूप में अपने आँखों के सामने उसको देखते हैं उसकी प्रतिक्रिया का अनुभव करते हैं वही अनुभव की सबसे बड़ी एफिरूजी है जैसे जोस्तो हम जंगल में जाते हैं और जंगल से अगर हम गुजरते हैं तो गुजरते गुजरते हम जब भीषन जंगल में चले जाते हैं तो हमें कहीं न कहीं शेर दिखाई देता है तो शेर की वास्तविक्ता को शेर के बारे में जानकारी होना, शेर किस प्रकार से जंगल में भीषरन करता है और शेर का शरीर कैसा होता है ये चीज हम जब उसको शामने देखते हैं या हम उसको देख करके अपने अंताकरण में जो भई हमारे अंताकरण में जाता है वो हमारे अनुभों का एक अहसास होता है और किसी भी चीज में दोस्तों हम जैसे बच्चे होते हैं, बालग होते हैं हमारे छोटे जीवन में जब हम पढ़ते हैं तो हमारे जो सिख्षक है किसी भी बच्छे के तो चिख्षक के साथ उनका जो आदानप्रतान होता है आचार विचार होता है शिख्षा के बारे में कुछ तो कोई न कोई हरे एक बच्चे के जीरून में कुछ न कुछ अन्भाव बच्पन का होता है। जिसको वह हमेशा के लिए उसके सामने होता है और वह उसकी क्रिया है, प्रिक्रिया है और जो खेलने, जागने, उठने, पड़ने, लिखने की अभिरूची है। उस समय में वह बाल्यावस्ता में उस चीज को बाद में अनभव करता है, कि उस समय में इस पकार का कारी किया था, जाहे वह अच्छा किया या कोई खुरापाती कारी किया कोई इस पकार का, जैसे हाम करते हैं बरभ है, बरभ पढ़ती है, जैसे हाम जहां पर बरभ नहीं होते हैं, पर बरभ देख सकते हैं, लेकिन जो बरभ का गिरने का जो तरीका है और किस दंग से बरग गिती है, उसका अनभव हम तभी कर सकते हैं, जब हम साक्षात रूप में अपनी आँखों से उसको देखते हैं, और उस परिवेश में अपने को नहीत रखते हैं, तो वास्तवी ज्यान वास्तवी अनभव हमको तब प्राप्त होता है, बरग किस पकार गिती है, कैसे वह जमीन में गिती है, कैसे बारिश होती है, बरग गिर करके कैसे जमती है, यहां तो जैसे फ्रीजर में हम अपने फ्रीज में बरग को जमाते हैं, वो तरीका अलग है, लेकिन दोस्तों जो वास्तवी हमारा बरग वास्तों में जो बरग गिरता है सीदी, व वह बरब गिरने पर हमारा किस पकार का अन्भा होता है, वह परिवेश कैसा होता है, बरब गिरने में किस पकार का आश्मुष्प्यार होता है, कैसा हमको अहशाज होता है, किस पकार के हमको जानकारी होती है, और वातावरन कैसा होता है, उसमें हमको अच्छा बुरा क्या तो उस न भगवानों के वारे में जो दिबी रसना लोगों के अंत्रवान में चुभी रहती है कि भगवान का यह आशिर्वाद होता है, मौहांजाने से हमारी मनों कम नाए पूरी होती है और तमान प्रकार के जो फल हम मांगते हैं उसकी प्रात्य हो जाती हैं। तो जब तक हम वहाँ पर जाएंगे नहीं और परमात्मा से हम आराधना नहीं करेंगे, तो साक्षात रूप में हम वह पर जा करके श्वयंग की उपस्तिती में प्रियोग आत्मा गध्यन से किसी चीज को साक्षात रूप में करने का के लिए चाहितार्थ करते हैं, वही हमारा सबसे बड़ा अनुभव होता है। अनेक ब्यविन्य प्रिकार के शित्रों में हमारे कारी मिद्धों की रोष्रस्ता होती है। और हमारी प्रट्यक्स रूप में जो हम उसको देखते हैं, वही अनुभव यानि हमारे अनुभव को हमारे इस दो बर्दान होता है, हैum하는 की छटा में लोग रहते हैं, जो भी रिशी हैं, मुनी हैं, निक प्रकार के लोग होते हैं, तो उनको उहां का अनुभवग ऐसा है, वो वही जान सकते हैं, तो हमारे अंदर एक सकारात्मा भावनाओं का संचार होता है, तो दोस्तों, यानि मन से प्राप्त ज्यान की समझ परेडाम और फलों की प्राप्त जेके होती हैं, तो यदि हम सास्त्रों के अन्सार अगर अनुभव के बारे में सोचते हैं, तो आस्रों के, यानि आस्रई के मनोगत के अन्सार जो भाव हमारे अंतरकड़ में व्यक्तो होते हैं, शारिक चेश्टाय का जो हमको अनभव होता है तो शूस्मरोब में हम कह सकते हैं कि दोस्तों प्रत्यक्षा उलोकन या उसकी भागिदारी के माध्यम से परभाइद होने वाला ज्यान प्राप्त करने की जो स्थिति होती है वही अनभव का सही स्वरूब है यानि प्रत्यक्ष ज्ञान संबेतना यानि प्रयायोरगी परिक्षण से प्राप्त ज्ञान वही हम अनभव की सही संग्या अनभव का सकते हैं तो अनभवी व्यक्ति किसी भी कारी में इसलिए दक्षिता हमसिल करता है, उसकी जरुवत इसलिए पड़ती है कि हमारे कारियों में किसी भकार की कोई रुकावट पैदा नहीं है, क्योंकि अगर एक अनभवी व्यक्ति उस चीज को संपन करेगा, उसमें अपना हाल अपने बुद्धी लगेगा तो वह उसको पूर निष्टा और सही तरीके से उसको उसके लक्षिता पहुंगाएगा, तो अनभव दोस्तों किसी विशेश कारी या ग्रति बिधी में ज्यान का कौशल है, हम किसी भी शेत्र में जाते हैं, उससे जो ज्यान साक्षात रूप अनभव करते हैं, उसका उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, और उसकी कारी कुछलता को पूर रूप से अपने अंधरकण में रखते हैं, उसका ज्यान रखते हैं, तो वही अनभव का सबसे अनभव का सही शरूब है, यानि जो अपने कारी और गदिविती को प् जिसको उसको अनुभव हो, जिसको जिसकारी में वह इतने सालों से काम करा हो, उसका पून अनुभव हो, कोई भी विशमता आने पर, चुनावती आने पर, कठनाई आने पर, वह अपने अनुभव के सौरी से उसकारी को संबन कर सके। तो जिएन वह अनुभव दोस्तों, जिएन हमें बाहर से प्राप्त होता है। अने प्रकार के रिशिमुनी विचारकों, बुद्धी जिएउं और प्रगुद्ध लोगों से हम जिएन प्राप्त करते हैं। और पुष्ट की जो पिचारकों दोरा पुष्टकों में लिखा हुआ। जो भी जिसी प्रकार का ग्यान हो वह हमको पुष्ट की अदियंद से भी होता है। चो जिसे हम किसी के शुर्जन जिए प्राप्त करते हैं, वह अनुभव जो है एक ऐसी क्रिया है। जो भीतर से निकलता है, अगर हमको हमने साक्षात रूप में उस कारी को देखा होगा, उसमें किसी की आशुता हमको ज्यान की आशुता नहीं होती है, हमारा अनुभव उस कारी को संपन्द करने के बारे में हमें कारी के प्रती लगन सील बनाता है, तो अनुभव, सात्विक, काईक, मानसिक और आहाल, किसी भी कारी के प्रती पूर्ण जानकारी का शुरूब है, कारियों के संपन्द करना और अनुभव का महत्तु भी यही है, दोस्तों कि हमें समझने में, बदलने में, स्वाइं को समर्द करने का जो मौका हम प्राप्त करत इस प्रकार हमारे अंदर सम्मेदन सीलता आत्म निर्भरता आत्म परिवर्तन की जो गहरी अनुभूती प्राप्रदान करने की अईव्यक्ति अनुभूती और अनुभव से ही महसूस कर सकते हैं। तो हमारे आशपास के लोगों की आशाओं, विचारों, कारियों को करने की सोच की मददव, गूर्था को समझना, किसी भी कारिका बस्तु के बारे में ज्यान का अनुभव होना। इसी के साथ हम, हमने अपने जीवन काल में, अपने जीवन ब्रतान्त में, अपने पूरे जीवन, जहां तक हमारा जीवन है, तब तक क्या ज्यान प्राप्ति किया, ज्यान प्राप्ति के प्रियोग अत्मक अध्यान से कारियों की जानकारी को प्राप्त करना ही अनुभव क को अगर हम अनुभव के बाल में सही माना करने वंद्धा करन ने मताएं तो जान हमको बाहर से प्राप्त होता है को अनुभव हम साक्षय प्रैक्ष प्रूर्प में अपने सामने संप्कन्म रखते हैं और वही हमारे भीतर में वैस्ता है और जरूत पढ़ने पढ़ए पो ही हमारे कारियों की पर्णित को संपन रगता है दोस्तों संसार में हर व्यक्ति विशेस कौ अपने जीवन को सफलता की सिरीजाव पहुचताने के लिए अपना मार्ग प्रशर्ष्ट करना होता है तो बिद्या, बुद्धी और विवेक सफलता को प्राप्त करने के मुखी मानक होते हैं बुद्धी, विवेक और ज्ञान प्राप्त करने के लिए हमें अनभाव की नितानता होती है और किसी भी कारी को संब्ण करने के लिए अनुबह वुमारे जिंन की सार्थकता का मूल आथार होता है इसी के सही तरीके से प्रयोक करने से हम अपने जीओन में अबूत पूर परवर्थन्या करशफ़ता के लक्षता स्पवे अपने पहस्तान में आ सकते हैं तो दोस्तो शूष्मरूप से अगर हम विचार करें अगर हम शूष्मदा से विचार करें तो अनुभवों का जितना परिस्कतमार्ग हम अपने जीवन में अपनाने का प्यास करते हैं, वही हमारे जीवन परिवर्तन की सबसे बड़ी उपलब दी है। दोस्तों कभी-गभी मनुश्य अपने जिवन में कटो अन्भावूं से भी गर्षित हो जाता है और यहाँ उसकी भूल के कारण जिवन में प्रिवेश करके हमें गहरा आगात वह जाने का प्रियास करने तक की नौबद आदा तो यह हमारी जिवन के तातकाली कटो अन्भाव कराते हैं तो अन्भाव दोस्तों अच्छे भी होते हैं कटो भी होते हैं कठिन भी होते हैं शरल भी होते हैं तो यह हमारे जिवन के तातकाली कटो अन्भाव कराते हैं लेकिन यही अन्भाव हमारे आने वाले भोशी के लिए प्रियना के सोथ के रूप में हमारे लिए बर गल्तियों के कारण होने वाले अन्भाव हमाई जीून को के भावशी के लिए सतरक्ता गल्तियों में सुधार के लिए बार्गदर्शित करने का सबसे बड़ी चुनोती है। आचार सहिता से परिपक्षता का ज्यान कराने में वह सहायक सिद्ध भी होती। शूस्मरोप से हम अगार सोचे दोस्तों। तो राष्टविता महात्मागादी ने चूग या गल्ति करके शनिक पिड़ा से हमें हमेश आगे लिए अपने को संबल की तरह मद्बूदी प्रदान करने का कारिकर किया है। तो गल्तियों से हमारी अनभव में लगाता त्रगरथी का मार भास्वत होता है। तो इसमें हमारे भहश्चिकी असमिता का मानक चुपा रहता है। इसलिए प्रदेक गल्ती से हम अपने अनभव में इजावा प्राप्त करते हैं। जब गल्ति में अनभावुं का लाब नहीं जता है तो हमें अपने अतीत की सिशी मेग लेकर आगे बढ़ने की पिर्णा से अभियूत होकर कार्यों को सुझोकर रखने के अमारे अंदर इस प्रकार का ग्यान आता है," तो हम काल्यों को सज़वकार रखने का प्रियास करते हैं। मानव जियोन में कुछ इस प्रकार के अनुभव होते हैं दोस्तों जो अत्यंत कठिन हालतों के साथ जबन लेते हैं। लेकिन गहरी सूदबुद और शुधार कनने के प्रियास की पहल हमें कुछ नयापं करने का प्रियास करते हैं। जिसके प्रणाम सुरूपश हमेशा के लिए क्रत्रशम गष्कर होका। शकार आत्म अनुभव और अपनी सोच को अग्सशित करते हैं। तो अनुभव दोस्तों हमारे जियोन के लिए मार्गदर्शन कारी करते हैं प्रतेक मानव को इसका अशास अपने आप में सोजने की अनुभूती होती है और इसके लिए हमें ना मार्गदर्शक मिलेगा ना कोई शिक्षक मिलेगा ना हमारे नीजी चिंतक मिलेंगे और ना मन अनुभव प्रकार या दोनों प्रकार के की बृति को की प्राप्तिका द्योतक है। यह यानि अच्छे बुरे विचारू के बीच के अंतर से उत्पन हुई शक्ती ही अनुभव का सबसे बड़ा खेल है। दोस्तों अनुभव हमारे जिवन के लिए एक खुली हुई किताब की तरह है। और अनुभव हिंता से के बिना हमारा जिवन बिना किसी सवारी के पानी के जहाद के समान है। जिसकी कोई दिशानी होती है यानि उद्देशी हिंता पर दर्शित करती है। अन्तोदोगता हमारे अनुभव में दोस्तों इतनी परिवकता और गुर्वकता होनी चाहिए कि हम किसी भी कर्मशेत्र में खरे उतरने की सकती का संचाल अपने अन्तोगरम का सब्सक्राइब। तो यही हमारे जीवन की उन्नतिका सबसे बड़ा सौपान है, सबसे बड़ा मारग है, सबसे बड़ा उद्देशी है। दोस्तों किसी भी स्तित में हम बदलते हुए काल खर्ण में, अपने विप्रीत परिस्तितियों में, अपने जीवन में लगातार सुधार से जो अपेक्षित अन्भावूं से एक दुश्य के लिए कर्दसंकलब होकर अच्छे कार्म के लिए मालगर्शित करके नियंतर जुद्धार को लाने का लगातार प्रियास करें तो तबी हम दोस्तों सही अन्भावूं से अपने इस्व तालीमाण कर सकती हैं तो परिपक को अनभव हमारी जून की साकारता का सप्टेपड़ा मानक है और परिपक को अनभव से हमारे कारियों की गुर्वत्ता में निखा राता है और हमारे कम समय में अधिक कारिय की गुर्वत्ता प्राप्त होती है और अनेग प्रकार के निरंतर हमको अनभव से मिलने वाला जो ज्यान है उसमें लगाता सुधार करके हम एक नई रसना का प्रियोग कर सकते हैं अगर हम किसी चीज को बना रहे हैं अगर हमारा अनभव बढ़ता रहेगा तो उस कारी को हम उस चीज को बनाने का तरिका बदल करके उसका नविनी करन कर सकते हैं यानिन नौइद में इस जीवन के प्रिवेस में अग्रिशित करने के लिए अनभौ हुमारी जीवन के लिए बहुत बड़ा बढ़न हों और मानवता को एक सुर्धन सिल्फी के रूप में अग्रिशित करने काकारे अनभौ करते हैं तो जो अनुभवी लोग होते हैं, जिनका प्रियोग निरंतर सफल रहता है, अपने कार्यों के पृति, कृतवर्द रहते हैं, कड़े बद्ध होते हैं, संकल्प, वान रहते हैं, तभी हम सही अनुभवों के अच्छी समात का लिनुवान कर सकते हैं. तो शही अनुभवों के बारे होंगे, तो हम हमारा समाज बढ़ेगा, हम खुद बढ़ेंगे, हमारा परिवार बनेगा, हमारा देश बढ़ेगा, और विश्वस्तर हम निरंतर उंचाई की तरफ जा सकते हैं, और विश्व का भी कंजान कर सकते हैं. तो अनभव हमारे जीउन के लिए एक बर्दान के सरूब है इसकी गूर्ता को और प्रते कारियों के प्रते हमारे अनभवों की प्राकास्ता हैं वो हमाई जियून को सफलता की ओर ले जाने के लिए लक्षियों को प्राप्त करने के लिए अनभाउं से अनेग प्रकार के दिव्य अनभाउं से हमाई जियून को जिस प्रकार से प्रकाशित आलोकित करते हैं वो अनभाउं के सोचन्य का सबसे बड़ा मानक होते हैं और उसनी के परिणाम शरू हम अपने जूर में सफलता प्राप्त कर श्वयरिंग के साथ अपने देश और समाज को आगे बढ़ाने का कारी करते हैं तो दोस्तों जितने भी बैग्यानिक हैं सिल्पकार हैं जो राज दिन सिल्पी कारियों में जुड़े रहते हैं अनेक घटनाओं से संबन्दित होते हैं जो निरंतर अनेक प्रकार के जोखिमों के कारियों को करते हैं और उन जोखिमों के कारियों से अपने को शुरक्षित अनेक रखते हुए कारियों की प्रणित को संपादित करते हैं तो उनके अनुभवों का अपार भंडार उनके उनको उनके जिवन में राते हैं। तो जब तक दोस्तो हम जोखिमों से जुदेंगे नहीं। परिस्तियों और अने प्रकार के विशम परिस्तियों से हम नहीं गुजरेंगे। उस परकार के परिवेश में हम अपने आपको साध्यंगे नहीं। एक भग तो होता है दोस्तों… वह अपने अनभवों से परमात्मा की प्राप्टि करने के लिए अनेक परकार के अनभवों की प्राप्टि करता है। परमात्मा की दर्षन करने का, परमात्मा की प्राप्टि करने का मन मनाता है, अपने जीवन में जो अनभावों के होते हैं, उन अनभावों को वो शाकार बनाने में सक्षम होते हैं। तो दोस्तो हर एक मानव जियोन का हर एक मार्ग अनभवों का एक अपार भंडार है और जितना हम अपने जियोन में जोखिम देते हैं कठिन कारियों और परिष्टियों से दूशते हैं और चुनोतियों का सामना करते हैं उतने ही हमारे अनभवों के शेत्र अनभवों का अनभ का कि गुणवत्ता को प्राप्त करके अपने जियोन को शकारात्पक ताकि वो लेदाते हुए मान सम्मान के साथ और जन-जन के हितैसी बन जाते हैं और जन-जन के आकर्षन के केंद्र बन जाते हैं तो अनभव का सागर दोस्तों तभी प्राप्त होता है जब हमारे अंदर जोखिम लेने की समता होती है जोखिम भी वही व्यक्ति ले सकता है जो अनभव का अनभव से जूशना जानता है नए अनभवों, पुराने अनभवों को केश को परिमाजित करते हुए, नए अनभवों की संग रसना को प्रदान करता है, और अपने जीवन में अनभवों का अपार बंडार बना करके, एक मार्गदर्शी जीवन बना कर, प्रतेक कारी को आगे बनाने का जो प्रियास करता है वही सच्चा अनुभवी है इसलिए दोस्तों हमारी जिरुन में जितना हम अनुभव प्राप्त करते हैं उनी अनुभव से हम कारियों को जिस परकार से अपने कारियों के प्रति हम समर्पित होते हैं और चाहे वह किसी भी सेत्र में हम कारिय करते हैं तो बिना अनभाव के हमारे कारियों को गतिली मिलती है। तो आज के प्रेणा दाग विचारू में आनन लेखनी ब्लोक में सबका अभिनान दन्य स्वागत है। सबके मंगल भाउच की कामना के साथ दोस्तों, हमें अनभाव के स्वारी को समझते हुए। अनभाव की प्राकाष्टा को समझते हुए, अनभाव की कारिशित्र को अपने अंताकर्ण में रखते हुए। कैसे अनुभाओं के सोजन निशे, स्वयंग के साथ अपने देश और दुनिया में अपना नाम जगाएं, अपने दुनिया में देश की उन्नत के लिए नईने नौन में इसकारियों का की रसना करें, तो यह दोस्तों अनुभाओं की प्राकास्ता का सबसे बड़ा मानक है, इनी मानुकों को अपने अंताकर में रखते वे, हम सही अनुभाओं के सोजन निशे, किसी भी कारी की गुणवत्वा को पून रूप से लक्षियों ताव पहुंसाले में सफलता हसिर कर सकते हैं। सब लोग प्रसंद रहें, खुश रहें, इसी बिकार प्रेड़ा राई विचारों में कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सबको मेरा नमस्कार।